इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ एक्सेल के शीट को कैसे प्रिंट करते हैं। सबसे पहले एक्सेल के फ़ाइल को ओपन करते हैं। यह मेरा एक्सेल का शीट है। इसे प्रिंट करने के लिए यहाँ क्लिक कर प्रिंट पे माउस रखकर प्रिंट प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं लास्ट का कुछ कॉलम यहाँ शो नहीं कर रहा है। इसे शो करने के लिए क्लोज प्रिंट प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं। पेज लेआउट पर क्लिक कर ओरिएंटेशन पर क्लिक कर लैंडस्केप को सेलेक्ट करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक डॉट लाइन शो कर रहा है। यह डॉट लाइन यह बताता है कि इस शीट को प्रिंट करने पर यह कॉलम प्रिंट में नहीं आएगा। इसे कंफर्म करने के लिए एक बार प्रिंट प्रीव्यू चेक करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक कॉलम शो नहीं कर रहा है। इसे क्लोज करते हैं। इस कॉलम को शो करने के लिए यहाँ पर एक्स्ट्रा एरिया को कम कर देते हैं। इस एरिया को कम करने के लिए यहाँ माउस रखकर लेफ़्ट क्लिक दबाते हुए बाएँ साइड मूव करते हैं। इसी तरह से इस एरिया को कम करने के लिए यहाँ माउस रखकर लेफ़्ट क्लिक दबाते हुए बाएँ साइड मूव करते हैं। अब आप देख सकते हैं यह लास्ट का कॉलम डॉट लाइन के अंदर आ गया है। प्रिंट प्रीव्यू चेक करते हैं। अब यहाँ पर लास्ट कॉलम शो कर रहा है, लेकिन इस टेबल का बॉर्डर शो नहीं कर रहा है। बॉर्डर को शो करने के लिए इसे क्लोज करते हैं। बॉर्डर शो करने के लिए यहाँ पर लेफ़्ट क्लिक दबाते हुए माउस को नीचे की तरफ़ मूव करते हैं। इसका शॉर्टकट की कंट्रोल ए है और अब होम पे क्लिक कर बॉर्डर पे क्लिक करते हैं। ऑल बॉर्डर्स पे क्लिक करते हैं और अब इसमें बॉर्डर ऐड हो गया है। यहाँ क्लिक कर प्रिंट पे माउस रख कर प्रिंट प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं अब इस शीट में किसी तरह का प्रॉब्लम शो नहीं कर रहा है। क्लोज प्रिंट प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं। फिर से यहाँ क्लिक कर प्रिंट पे माउस रख कर प्रिंट पे क्लिक करते हैं। यहाँ से अपना प्रिंटर सेलेक्ट कर ओके पे क्लिक करते हैं। इसे क्लोज करते हैं। यस पे क्लिक करते हैं। Thanks for watching. Bye.